अर्श अर्श वाज और इसलिए क्योंकि आज मैं अपना व्लौग दो पर में स्टार्ट many mais JU और तो आज हम तो रोट पे थे हमका चेलिए दोपर में सुरू करते हैं यहीं से सुरू करते हैं तो आज अपना इंट्रोडक्शन और गुड़ अप्टरनोन आज आपका वेलकम सब यहीं से कर रहे हैं कि अधर के ओलंग को दिखाते हैं मैं आपको दिखाता हूं कहां को पूजा दिखा देते हैं उसके आगे आपको बताते हैं तो कल से नौरातर स्टार्ट होने वाइं कम 16 तारीक है तो अब दुर्गा पूझा में पर ड् psychiat होता है और यहां पर भी अच्छा होता है सुरू होगा कल से नौरात्र में मलब कलचा बैठेगा लगां तो चलिए हम अब दिखाते हैं किछ दुरगा पूझा पंडल लग रहा है अगर जिसका होगया तो आज फिलाल चलिए मैं आपको दिखाता हूं जो रहे हैं यह पहला पूजा का पंडाल है इसमें दूरगा जी की मुर्ति बैठाए जाएगी यह पहला पंडाल मैं आपको दिखा रहा है पास रोड़ वेच के पास रोड़ वेच के चौराय की तरफ निकल जाता है एक निकल जाता है टीटी कॉलिज की तरफ इसी की बीच में यह दूरगा जी का पहला पंडाल बैठाए वह मैं आपको दिखा रहा हूं आप लोग देख रहे हैं दूरगा पूजा के लिए जो मंद पूजे बाजे के साथ कि मुर्थी का रही है तो आप लोग देख रहे हैं यह सिपा पे जो चवराय पे मुर्ती लेगनी सिपाति रहे पे वहां का अजगूर का पूजा का पंडाल है तो यहां भी डेकरेशन चालू है तो रात बर में पूरा डेकरेशन हो जाएगा यहां क लोग ले जा रहे थे मूर्तियां ट्रैक्टर के लोड़ों सारे पंडाल थी वह इसलिए ने दिखा क्योंकि आगे से कबर की गई थी उसका अंदर डेकोरेशन चल रहा था तो हमको लगता है कल नौरातर स्टार्ट हो रहा है तो कल से वह सब चीजें हड जाएंगे वह पुरा से लाइट ही रहती है जहला होते है तो उस रात का जो सीन जुता है यह これ 하면 लिभाल माइन। कल के ब्लॉग में रात का सीम में आपको कल दिखाऊंगा तो अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे थैंक यू सो मच आपका भाई विशे क्या तो ऐसे लगा रहेगा जब तक आप लोग हमको आगे नहीं बढ़ा देते तब तक हम लगे रहेंगे ऐसे ब्लॉग बनाते रहेंगे और इसे वीडियो आपको रोज नया नया कुछ ने कुछ ब्लॉग में हमारे रहेगा कर दो